हाई आज हम बनाएंगे कच्छे नारल या फिर कोकोनेट की चटने चलिए शुरू करते हैं प्राउसिस इसके लिए हम पहले पैर में टू टेबल स्पून ओयल करण करेंगी अब इसमें तीन या चार कटे हरे में इस्टालेंगी अब इसमें वन फो टेबल स्पून जीरा वन फो टेबल स्पून राया वर हाफ टेबल स्पून चना दाल सफेद माश दो या तीन कटे सुखे लाल मिच और थोड़े से करे पते डाल देंगे दो या तीन मेथी दाना डालेंगे और एक चित्की ऐसा फतेता हैं अब फ्लेम को बंद कर लेंगे जब तक यह थंडा होता है तब तक हम कोकोनट को छोटे छोटे पीसेश कर लेंगे मैंने यहाँ पर एक भट्टी लिया है कच्छे नारल को अब इसको हम छोटे छोटे पीसेश करके मिक्षी में डाल देंगे ज़ार में फ्लेम को बन करने के बाद हम थोड़ा सा इमली भी प्लेस कर लेंगे मैं बताना भूल गए थी सॉरी अब यह थंडा हो चुका है टेंपरिंग अब मिक्सी जार में हम बगार में से इमली और ग्रीन चीली इसको डाल देंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे अब इसको हम पेस्ट कर लेंगे सफिशेंट वाटर डाल के मैंने पेस्ट कर लिया है अब जो बगार हमने तल कर रखा था टेंपरिंग उसको मिला लेंगे बन गई हमारी वेरी सिंपल कोकोनेट शेटनी आप इसको दोस्या इटली मैसर बोंडा जो भी साथ इनियन के ब्रिक फास्टेस के साथ परफिक चलता है ज़रूर ट्रै कीजिए और हमारे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और नाट परगेट तो प्रेस अलाइक ब